हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं बात करूंगा jkbose की official notification को लेके। jkbose ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे एक notification रिलीज़ करा हुआ है, किसके रिकॉर्डिंग, एग्जामिनेशन के रिकॉर्डिंग, ठीक है। कश्मीर डिवीज़न और जम्मू डिवीज़न के लिए, दोनों डिवीज़न के लिए उन्होंने एक notification निकाला हुआ है एग्जामिनेशन के रिकॉर्डिंग, ठीक है। वीडियो में अंतिम तक बने रहना ताकि आपको कंप्लीट डिटेल मिल पाए, क्या रिकॉर्डिंग, किसके रिकॉर्डिंग notification निकला है। अगर चैनल से भी फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो ताकि आपको जम्मू कश्मीर रिलेटेड सारी important information time to time मिलती रहे, चाहे वो jkbose रिगार्डिंग हो, जम्मू यूनिवर्सिटी हो, चाहे वो जम्मू कश्मीर में कोई जॉब्स रिलेटेड हो। चलिए अब मैं आपको jkbose की ऑफिशियल वेबसाइट पे लेके चलता हूँ, वहाँ पे आपको दिखाता हूँ। जी देखिए फ्रेंड, हम jkbose की ऑफिशियल वेबसाइट पे पहुंचते हैं, पहुंच गए हैं jkbose.ac.in पर। जे इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है। लेटेस्ट अपडेट में सबसे बड़ी जो अपडेट आ रही है, guidelines and measures to be observed for examines and examiners during forthcoming biannual examination of class 10th and 12th। जो क्लास 10th और 12th के लिए इंपॉर्टेंट वीडियो है। जिन बच्चों ने प्राइवेट अपने बाई एनुअल फ्रेश एग्जाम देने थे, फ्रेश प्राइवेट हो, चाहे वो जो भी प्राइवेट स्टूडेंट हो, बाई एनुअल का स्टूडेंट हो, क्लास 10th और 12th का, उसके रिगार्डिंग उन्होंने जो notification निकाला हुआ है। क्या notification है, इसके बाद हम आपको notification दिखाएंगे। सिर्फ इधर आपको official notification दिखाई जा रही है। इसके बाद मैं आपको jkbose का official notification खोल के दिखाता हूँ, उस notification में क्या लिखा हुआ। जी रहा आपका jkbose का official notification. सबसे पहले मैं आपको डेट दिखा देता हूं इसकी, 10/9/2020 को जो notification रिलीज़ किया हुआ था, लेकिन jkbose की ऑफिशियल वेबसाइट पे जो आज अपडेट हुआ, क्योंकि हम jkbose की ऑफिशियल वेबसाइट पे कंटिन्यू विजिट करते रहते हैं न्यू अपडेट्स के लिए। ये आज का notification आज इन्होंने रिलीज़ करा हुआ है, कल इसको अनाउंस कर दिया गया था। अब हम चलिए notification को पढ़ते हैं और notification में आपको पूरा अंतिम तक समझाता हूँ इस notification में क्या लिखा हुआ है, ताकि आपको पूरा समझ आ पाए। Covid prevention measure to be observed by examines and examiner during the forthcoming biannual examination. जिनके भी बाई एनुअल एग्जामिनेशन आने वाले हैं, वो क्लास 10th के हों चाहे 12th के हों, चाहे वो एग्जामिनर हो चाहे वो एग्जामिनीस हो, उनके लिए कोविड नाइन्टीन के लिए उन्होंने क्या बोला हुआ है, प्रिवेंशन मेजर। सबसे पहला क्या है, जो हेड ऑफ इंस्टीट्यूशन है एग्जामिनेशन सेंटर का, वो एग्जामिनेशन सेंटर को क्लीनिंग रखने में पूरा सहयोग करे। उसके बाद जो स्टूडेंटों की सीट्स अरेंजमेंट होगा उसके उधर भी बिल्कुल क्या होगा, बिल्कुल सैनिटाइज होना चाहिए। और हर एक स्टूडेंट के बीच फिजिकल डिस्टेंस कितना होना चाहिए, 5 फीट का होना चाहिए मिनिमम दो बच्चों के बीच डिस्टेंस का। उसके बाद bearing of mask should be mandatory, आपको मास्क पहन के ही जाना पड़ेगा, अपना सैनिटाइजर, अपनी ड्रिंकिंग वाटर बॉटल लेके भी साथ जाना पड़ेगा, और आपको फिजिकल डिस्टेंस बना के रखना पड़ेगा एंट्री में भी और एग्जिस्ट में भी अपने एग्जामिनेशन सेंटर में। और जहाँ पे आपको जो एग्जामिनेशन एग्जामिन होंगे, आपके टीचर होंगे, इन्विजिलेटर होगा, उसको वियरिंग ग्लव्स अपने डालने पड़ेंगे। उसके बाद अपने हैंड उनको सैनिटाइजर करने पड़ेंगे रेगुलर। जो सुप्रिटेंडेंट होंगे उनको भी क्या डालना पड़ेगा, सैनिटाइज़र लेना पड़ेगा, सैनिटाइज़र डाल के चलना पड़ेगा और ग्लव्स भी डालने पड़ेंगे। और जो हैंड शेकिंग है वो भी प्रोहिबिटेड है। उसके बाद ग्लव्स डालने पड़ेंगे। क्राउडेड आपको एरिया में नहीं खड़े होना है और अपना शेयर नहीं करना है कुछ भी, चाहे पेंसिल हो, पेन हो, कोई किसी प्रकार का अपना वो आपको शेयर नहीं करना है। अगर आपको किसके सिम्टम है, कोल्ड के सिम्टम है, चाहे किसके भी सिम्टम है, तो आपको उधर से सेपरेट रूम में कर दिया जाएगा, ठीक है। और स्पिटिंग is strictly prohibited, मतलब कि वहाँ पे आपने थूकना, पानी करके फेंकना, कुछ भी अलाउ आपको नहीं है। अगर आपकी थोड़ी तबीयत ख़राब है तो आपको अलग से कमरा दिया जाएगा। उसके बाद चलिए एक और नोटिस है, इधर लिखा हुआ है in view of COVID nineteen situation student appearing in forthcoming tenth and twelfth, चाहे एनुअल रेगुलर हो चाहे प्राइवेट ट्वेंटी ट्वेंटी के, उनको क्या करना पड़ेगा, अपना मास्क लेके जाना पड़ेगा, सैनिटाइज़र, वाटर बॉटल, और जो सैनिटाइज़र लेके नहीं जाएगा, मास्क पहन के नहीं जाएगा, उसको अलाउ नहीं किया जाएगा एग्जामिनेशन सेंटर में बोलने के लिए, ठीक है। Board of school education take necessary measure to ensure physical distancing, मतलब कि बोर्ड भी पूरी जोर लगाएगा आपको कोविड नाइन्टीन से बचाने के लिए, और आपको भी अपनी सेहत का खुद ध्यान रखना पड़ेगा, बोर्ड ने जो बोला हुआ है। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको कोई भी अपडेट चाहिए हो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए। जय हिंद, जय भारत। अगर कोई भी अपडेट चाहिए हो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए, चाहे jkbose रिगार्डिंग हो चाहे किसी के भी रिगार्डिंग हो। जय हिंद, जय भारत।